Hello friends, welcome to Akashvani tech. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमें चीप जो पचास रुपये चालीस रुपये का thermal paste आता है वो लगाना चाहिए या फिर महंगे वाला, जैसे कि हमारा Cooler Master का CryoFuze जैसे आता है कूलर thermal paste, वो लेना चाहिए। तो 90% जो पीसी गेमर्स हैं या जिनके पास पीसी है, गेमिंग पीसी, वो यही गलती करते हैं कि वो इस चीप के साथ चले जाते हैं, ठीक है, cheap thermal paste के साथ चले जाते हैं। ये सिलिकॉन बेस्ड thermal paste एक तरह से होता है। तो आज हम यही टेस्ट करेंगे कि जो cheap thermal paste है ये कितनी टेम्परेचर इसमें निकल के आते हैं और हमारा जो महंगे वाला है इसमें कितने टेम्परेचर निकाल के देता है और इसमें कितने कम टेम्परेचर हमें देखने को मिलते हैं, यही आज हम टेस्ट करने वाले हैं। तो ये जो टेस्टिंग है हम करेंगे राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड और मेरे पास Cooler Master का ही H four one zero C P U cooler है, एयर कूलर है, और हम देखेंगे कि cheap thermal paste में और इस thermal paste में कितना डिफरेंस आता है। और इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि किस तरह से आपने अप्लाई करना है। 99% ऑफ जो लोग हैं वो गलत तरीके से अप्लाई करते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको अप्लाई करने का सही तरीका भी मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इसे स्टार्टिंग से लेके एंड तक ज़रूर देखिए, कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। तो मैं अपनी पीसी की स्पेसिफिकेशन आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड, जो कि जिसकी बूस्ट क्लॉक जो है 4.1 गीगाहर्ट्ज़ की है, लेकिन मैंने इसे 4.15 थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसे ओवरक्लॉक कर रखा है। Sixteen G B D D R four RAM है, थर्टी टू थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ पे मैंने इसे ओवरक्लॉक किया है रैम को। वैसे थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ की रैम है ये, मैंने इसको थर्टी टू थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ पे ओवरक्लॉक कर रखा है। और इसका लिंक और इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए रखे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको देखिए, जैसे हम नया नया पीसी लेते हैं ना, तो उस टाइम क्या होता है कि हमारा जो सीपीयू का सरफेस है और जो हमारा एयर कूलर का जो हीट सिंक का सरफेस है वो तकरीबन क्लियर क्लीन होता है, उसे क्लीन करने की ज़रूरत नहीं होती। तो उस टाइम जो हम thermal paste यूज़ करते हैं वो ऑलरेडी प्री अप्लाइड आता है हमारे सीपीयू कूलर के ऊपर, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन जैसे ही हम उस thermal paste, मान लीजिए एक साल दो साल के बाद जो thermal paste ड्राई होने लगता है, या फिर हम आ, कोई सीपीयू कूलर अपग्रेड करते हैं, उस टाइम पे हमें जो thermal paste है उसको क्लीन करना होता है। मोस्टली लोग क्या करते हैं कि कपड़े से क्लीन कर लेते हैं, लेकिन जो मैं बता दूं, जो सरफेस होती है हमारे सीपीयू कूलर की और जो हमारे हीट सिंक की, वो एकदम स्मूथ नहीं होती, वो ऐसे खुरदरी होती है। अगर हम माइक्रोस्कोप व्यू देखें उसका तो प्लेन नहीं मिलेगा आपको, वो होती है ऐसे खुरदरी होती है, उसके अंदर काफ़ी काफ़ी गड्ढे होते हैं। वो इसलिए बनाए जाते हैं जैसे ही उनके अंदर thermal paste फिल हो तो अच्छे से कंटेक्ट हो सके, जो थर्मल कंडक्टिविटी है सीपीयू से हीट सिंक वो प्रॉपर बैठ जाए इस तरीके से। तो जो प्लेन सरफेस होती है ना, वो खुरदरी होती है। लेकिन जैसे ही हम एक बार हमने हीट सिंक पे thermal paste अप्लाई कर दिया, उसके बाद जो है thermal paste उन छोटे छोटे पोर्स जो होते हैं उनके अंदर फंस जाता है। तो उसे क्लीन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो हम क्लीन नहीं करेंगे तो अच्छे से हीट ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी। तो उसको क्लीन करने के लिए हम आइसोप्रोपाइल अल्कोहल यूज़ करते हैं। यहाँ पे बहुत ही सस्ता आता है, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, वहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। आइसोप्रोपाइल अल्कोहल 99% या 70% आता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। 99% मैं चाहूँगा कि आप यूज़ करें, बहुत ही सस्ता आता है, ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। वो यहाँ पे आप ज़रूर यूज़ करें क्लीनिंग पर्पज़ के लिए। तो आपने क्या करना है, कोई भी टिश्यू पेपर लेना है, टिश्यू पेपर से आप अपने हीट सिंक को साफ़ करना है अच्छे से, और फिर आप अपने सीपीयू कूलर को साफ़ करना है। जब तक साफ़ करते रहिए जब तक हमारा जो टिश्यू पेपर है या कॉटन क्लॉथ है वो एकदम साफ़ नहीं निकल आता, ठीक है। उसको क्लीन करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, आपका वो thermal paste निकलता रहेगा, निकलता रहेगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि thermal paste निकलना बंद हो जाएगा। उस टाइम हम मान लेंगे कि हमारा जो हीट सिंक का सरफेस है और सीपीयू कूलर का सरफेस है वो एकदम क्लीन हो चुका है। और साइड में से भी आप आइसोप्रोपाइल अल्कोहल लगा सकते हैं, ये सेफ़ टू यूज़ है। अगर आपके मदरबोर्ड पे चला भी जाए तो जल्दी वो वेपराइज हो जाता है। तो फिर आपको अपना thermal paste जो है वो अप्लाई कर देना है। ये वाला thermal paste आप अप्लाई ना करें, सिलिकॉन बेस्ड होता है। ये वाला thermal paste आपने अप्लाई करना है, थोड़ा महंगा आता है ये Cooler Master का। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है ना, वहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। और इसमें आपको एक, अगर आप आइसोप्रोपाइल अल्कोहल अगर यूज़ नहीं करना चाहते तो इसमें आपको ये देखिए यहाँ पे, तो इसमें आपको इस तरह से एक ग्रीस क्लीनर भी देखने को मिल जाता है। लेकिन ये मैं मानता हूँ कि बहुत कम है ये, एक तरह से इतना क्लीन आप नहीं कर पाओगे एक कॉटन क्लॉथ से। इसके अंदर बस एक छोटा सा कॉटन क्लॉथ होता है जिसके अंदर अल्कोहल होता है, सूखा हुआ होता है। तो मेरे ख्याल से इस ये सफिशिएंट नहीं है, इसलिए आप आइसोप्रोपाइल अल्कोहल अलग से ऑर्डर करके रखें। इस तरह से आपने अपने क्लीन करना है। और जो ये होता है अप्लाई करने के लिए आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं, ये देख लीजिए, इसका भी आप अप्लाई, इसका भी यूज़ कर सकते हैं ताकि अच्छे से स्प्रेड हो जाए। और जो ये क्रायो फ्यूज़ का है, जो Cooler Master cryofuze है, ये आप दो बार अप्लाई ईजिली कर सकते हैं, दो बार ईजिली अप्लाई कर सकते हैं, तीन बार भी इसको अप्लाई आप कर सकते हैं, दो या तीन बार आपका ये चल जाएगा। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि इन दोनों को यूज़ करने के बाद जो डिफरेंस है वो क्या आता है, कितने टेम्परेचर डिफरेंस आते हैं। तो ये जो thermal paste है, ये अगर मैं यूज़ कर रहा था तो वहाँ पे मेरे को टेम्परेचर 81 देखने को मिले थे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो 81 डिग्री सेल्सियस बहुत ज़्यादा होता है सीपीयू के लिए। तो 81 डिग्री तक यहाँ पे ये जब मैंने ये यूज़ किया तब तो 81 डिग्री सेल्सियस तक ये पहुँच चुका था। तो सेफ़ तो है, लेकिन आपकी जो सीपीयू की लाइफ वो धीरे धीरे कम हो जाएगी। लेकिन लेकिन जैसे ही मैंने ये यूज़ किया ना, तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसे ही मैंने ये Cooler Master का क्रायो फ्यूज़ यूज़ किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 73 डिग्री सेल्सियस, कितना कम डिग्री आठ से नौ डिग्री कम यहाँ पे मेरे को देखने को मिले टेम्परेचर्स, ठीक है। तो इतना फ़र्क रहता है, आठ से नौ डिग्री टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा चीप वाले में और महंगे वाले में। तो कंक्लूज़न क्या निकला? कंक्लूज़न यही निकला कि आप इस cheap thermal paste के साथ ना जाएं। हाँ, अगर आप छोटा मोटा प्रोसेसर, आपका ज़्यादा महंगा प्रोसेसर नहीं है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका महंगा प्रोसेसर है थोड़ा सा, तब आप इसको इसको अप्लाई करना ही करना पड़ेगा, अगर आपको टेम्परेचर थोड़े कम चाहिए तो। तो प्रोसेस सिंपल है इसकी। अगर आपका thermal paste ड्राई हो गया है तो उसको साफ़ करने के लिए आपको आइसोप्रोपाइल अल्कोहल यूज़ करना पड़ेगा। अच्छे से साफ़ करना है दोनों को, फिर आपको ये thermal paste अप्लाई करना है। इस thermal paste को अप्लाई करने के बाद अच्छे से हीट सिंक को उसके ऊपर आपने असेंबल कर देना है, जोड़ देना है, और आप देखेंगे कि आपके जो सीपीयू के टेम्परेचर हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे और आपकी सीपीयू की लाइफ भी है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।